तो हल्डो दोस्थो स्वागात आपका हमारी दूडोब शेणल पर दूस्थो आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। अगर अगर आपको आपने पून के अंदर अपने अप्लीकिसीन lo каких करने बीजिवे की की सतरे पसर नंडर आपको लोग करने होते हैं। तो चलिए बताते हैं कैसे करेंगे, वीडियो आन्तर जोर देखना थाकि आपको समझ में आ सेके, तो आपको अप्टे फोन के अंदर अपने अप्लिकेसन लॉक करने के लिए सबसी पहले अपनी फोन की सेटिंग में जाना है, फोन की setting में जाएंगे आप जैसे आप setting में जाएंगे setting में जाने बाद आपको scroll on करके नीचे आजाना और यहां आपको एक option दो मिल जाता है अपनी phone के अंदर apps simply आप apps पे click कर लेंगे apps पे click करने बाद आपको यह option दो मिल जाता है app lock app lock पे जाएंगे अगर आपके पास पता ही होगा, आपको बास Redmi का MI को फोन होगा, तो यहां पूछता है MI account, इसे एड करना है, नहीं तो इसे हम कर देते हैं, not now, not now करने बाद 5 सेकंड फिर से बेट कर लेना है, यहां से आपको तो option देओं मिल जाते हैं, एक तो sign in and add, एक तो मिल जाता है not now, त क्लिक करने बाद यह application, आपके कुछ automatic select मिलते हैं, अगर आपको इन्हें lock करना है, तो कर सकते हैं, अगर नहीं करना है, तो इन्हें आप untick कर सकते हैं, इस पर कार से आप देख सकते हैं, इसके बाद आप से use app lock पे क्लिक करेंगे, यहां से पूच रहा है, फिंगर पे इंट एक Chrome browser को हम lock कर देते हैं, तीन अपली इसने, जो कि हमने lock कर दिये हैं, तो चलिए यहां से हम बैक आज़तों और आपको check करा देते हैं, Amazon हमने lock किया था, lock हो चुका है, और हमने अपने phone के अंदर Chrome बजारों को lock किया था, Chrome browser भी हमारा lock हो चुका है, इसे enter कर देंगे, आपक आपने off कर देंगे, आपके सामने ऊपर setting option मिल जाता है, यहां मिल जाता है app lock, इसे भी आप यहां से off कर सकते हैं, तो इस पकार से अपने phone के अंदर अपने application को lock और unlock कर सकते हैं, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करें, share करें, और channel पर नए हो तो channel को subscribe कर एंची लगव